ओके, चलिए दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने platform DK Gupta online videos for government exam में, और मैं आपका एजुकेटर DK Gupta. तो जैसे कि दोस्तों आप लोगों ने थंबनेल देख ही लिया है कि आज हम जो बात करने वाले हैं वो किन चीजों के ऊपर बात करने वाले हैं कि जो बीपीएससी जो अभी आपका नया एग्जाम आया है, जो पीछे बीते हुए दिनों पंद्रह दिनों में आपके दस संशोधन हो चुके हैं, और उस दस संशोधन में आपका जो आखिरी संशोधन था अभी तक का, जो कि कह रहा है कि पूरे भारतवर्ष में जो भारत का नागरिक है वो इस फॉर्म को भर सकता है, जो कि बिहार, झारखंड, एमपी, अलग-अलग स्टेट के बच्चे ये कह चाह भी रहे थे कि उनको मौका मिले इस एग्जाम में, तो आखिरकार उनको मौका मिल गया है। लेकिन इस मौके में आपको किन-किन सीटों पर मौका मिला है, साथ ही साथ में किन-किन कैटेगरी के अंतर्गत मौका मिला है, और किन-किन चीजों की आवश्यकता और क्या एज रहेगी और क्या आपको क्वालिफिकेशन रहेगा, उन चीजों के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। यानी कि अदर स्टेट वाले बच्चों के लिए ये बेनिफिशियल वीडियो रहने वाली है कि आपको किन-किन चीजों की नीड है। बिहार वाले बच्चे तो बहुत पहले से इसमें जुड़े हुए हैं, बिहार वाले बच्चों को पता है किन-किन चीजों की आवश्यकता और किन-किन चीजों की आवश्यकता नहीं है। लेकिन बाहर वाले जो बच्चे हैं उनको, यानी कि बिहार के अदर स्टेट वाले जो बच्चे हैं उनको किन-किन चीजों की आवश्यकता पड़ेगी, उनके बारे में आज हम बात करेंगे। ठीक है, चलिए तो आइए दोस्तों मैं आपको इनके बारे में डिटेल में समझाने का और वह सिखाने का प्रयास करता हूँ। चलिए ओके, तो दोस्तों ये जो है अपना एक बीपीएससी 7th Phase 2023 को ध्यान में रखते हुए एक बैच लॉन्च किया गया है, एक बैच है हमारा। इसके बारे में अभी मैं थोड़ी देर में इस चीज के बारे में बात करूंगा, लेकिन अभी जो हम चीज के बारे में बात करने आए हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए पहले हम बात कर लेते हैं कि जो बीपीएससी का एग्जाम आया हुआ है, इस एग्जाम में वैकेंसीज कितनी है। बिहार वालों को पता है, अदर स्टेट वाले इस बात को ध्यान रख लीजिएगा। इस वैकेंसी या जो भर्ती निकली है आपकी, इस भर्ती में आपके कुल मिलाकर तीन पोस्टों के लिए भर्ती है। पहला कक्षा एक से लेकर पांच तक की, दूसरा कक्षा नौ से लेकर दस तक की, और तीसरा कक्षा ग्यारह से लेकर बारहवीं तक की, जिसे प्राथमिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक कहते हैं। रही बात कि हम कौन-कौन से पोस्ट के लिए भर सकते हैं, तो दोस्तों अगर आपके पास योग्यता है तो आप किसी भी पोस्ट के लिए भर सकते हो। पोस्ट की बात करी जाए तो कक्षा एक से लेकर पांच तक की 79,943 अप्रोक्सीमेटली अस्सी हजार वैकेंसीज है। नौ से दस में तैंतीस हजार वैकेंसीज है और ग्यारह से बारह में लगभग लगभग साढ़े सत्तावन हजार वैकेंसीज है। ठीक है, इन वैकेंसीज की बात करी जाए दोस्तों तो सीधा सीधा जो है हमारी सरकार है वो पचास प्रतिशत जो है वो फीमेल को क्या करती है, आरक्षित दे देती है, आरक्षण दे देती है। कहने का मतलब है जो सीट है ये, इन सीटों में पचास परसेंट जो सीट होंगी वो सीधी सीधी महिलाओं को मिलेंगी, चाहे वो जनरल की हो, एससी हो, ओबीसी हो, बिहार की हो या बिहार के बाहर की हो, उन सभी महिलाओं के लिए आरक्षण है। तो पुरुष इस चीज का ध्यान रख लीजिए कि ये सारी की सारी सीटें आधी जो है उसमें महिलाओं के लिए आरक्षण है। ठीक है, अब कई बच्चे सोचेंगे कि सर बिहार वाली महिलाओं के लिए या फिर सभी महिलाओं के लिए, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों सभी महिलाओं का नाम लिया उन्होंने अब तक, ठीक है। लेकिन बिहार के बच्चे जनरल, एससी, एसटी, ओबीसी सब आएंगे, लेकिन जो बाहर के बच्चे होंगे बिहार के बाहर के, वो केवल जनरल में आएंगे। तो इस पोस्ट के अंदर मान लीजिए जैसे आप कक्षा एक से पांच तक का भरने वाले हो, जिसमें अस्सी हजार वैकेंसीज है और अस्सी हजार में से लगा लीजिए लगभग लगभग चालीस हजार जनरल की वैकेंसीज है, तो आप केवल चालीस हजार से बीस हजार में केवल महिलाओं को मिलेगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। उसमें भी बिहार की और बाहर की दोनों की होंगी, ठीक, तो ये ध्यान रखिएगा। इसमें जो है आरक्षण फिफ्टी परसेंट महिलाओं के लिए है। सीटों के बारे में पता चल गया। आइए आगे चलते हैं। आगे चलें तो दोस्तों फिर आ जाती है आपकी Eligibility, यानी कि पात्रता। अगर आप इस फॉर्म को भरना चाहते हो कक्षा एक से पांच, छह से आठ तो है ही नहीं, नौ से दस और ग्यारह से बारह, तो क्या आपकी Eligibility होनी चाहिए? तो देखो दोस्तों, अगर आप कक्षा एक से पांच तक का फॉर्म भरना चाहते हो तो आपके पास डीएलएड होना चाहिए बारहवीं के बाद, या फिर ग्रेजुएशन के बाद आपका बीएड होना चाहिए। क्या मैंने बोला? या तो डीएलएड जिसे आप जेबीटी, डाइट, बीटेट और अलग अलग नाम से जानते हो, ध्यान रखिएगा डीएलएड, डीएड कुछ भी बोल सकते हो। बारहवीं के बाद आपने किया होगा जिसको डिप्लोमा मिलता है जिसमें, या फिर ग्रेजुएशन के बाद जो आपने बीएड करा होगा जिसमें डिग्री मिलती है। इसको करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा? सीटेट क्वालिफाई करना पड़ेगा। अब कई बच्चे कहेंगे सर जो जुलाई वाला उनको मौका नहीं मिल रहा। हाँ जी भाई, मिल रहा उनको भी मौका। अगर आप ये जुलाई वाला जो एग्जाम है वो दे रहे हो, या फिर आप बीएड डीएलएड के फाइनल ईयर में हो, जो आपका एग्जाम इकतीस अगस्त से पहले हो जाएगा तो आप एलिजिबल हो। इस वाले जो एलिजिबल जो बच्चे हैं उनको दिया गया है, जो परसोइंग बच्चे हैं जो यहाँ पर अभी है पेपर देने वाले हैं जुलाई के अंतर्गत। तो अगर आप फाइनल ईयर में हो, फर्स्ट ईयर में नहीं, फाइनल ईयर में, आखिरी चरण में हो आप, आखिरी सेमेस्टर में हो, चाहे वो डीएलएड हो, चाहे बीएड हो, चाहे वो सीटेट जुलाई वाला हो, इकतीस अगस्त से पहले हो जाता है तो आप एलिजिबल हो। अब कई बच्चे कहेंगे सर सीटेट जो है वो तो बिहार वाले बच्चों को दस नंबर की एक्स्ट्रा छूट देता है। हाँ भाई, बिहार वाले कैंडिडेट को दस नंबर की अलग से छूट देता है। अन्य कैंडिडेट को मिलेगा नहीं दोस्तों, अन्य कैंडिडेट को नहीं मिलेगा। अन्य कैंडिडेट जो है अपने अपने स्टेट में अलग अलग होंगे। सीटेट जो होता है वो बिहार का होता है, होता नहीं है, पूरे स्टेट का होता है, मतलब पूरे राज्य का होता है, पूरे देश का होता है, पूरे कंट्री का होता है, भारत का होता है। तो उसमें अगर आपने अपने स्टेट से सेंट्रल के रूप में बना रखा होगा एससी, एसटी, ओबीसी, और आपके पास ओबीसी में 82 हो या फिर जनरल में 90 नंबर हो, अगर आपने ये नंबर लेकर पास आउट हो और आपके पास सर्टिफिकेट आ गया है, पास आउट हो और आपके पास सर्टिफिकेट आ गया है, तो आप एलिजिबल हो, फॉर्म भर सकते हो, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात को। ये तो हो गई एक से पांच तक की। नौ से दस की बात करी जाए तो दोस्तों आपने बीएड ग्रेजुएशन के बाद बीएड करते हो और उसके साथ साथ में बिहार में जो एसटीईटी पेपर वन होता है, ध्यान रखिएगा बिहार का एसटीईटी होना चाहिए, सीटेट का पेपर टू नहीं होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। और ये एसटीईटी टू पेपर वन जो है एसटेट का, मैं पूरी की पूरी उम्मीद लगा सकता हूँ बिहार के बाहर वाले बच्चों ने फिल नहीं करा होगा। क्यों? क्योंकि जब ये फॉर्म आया था 2019 में, तब केवल बिहार के बच्चों को ही एलिजिबल किया गया था, इसलिए बाहर के बच्चों ने भरा ही नहीं होगा। तो अगर आप ये एसटीटी पास नहीं हो तो आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हो। तो सीधा सीधा कहने का मतलब है आप नौवीं से दसवीं में अप्लाई कर ही नहीं पाओगे, ठीक है। आगे जाकर कोई संशोधन हो जाएगा तो वो मैं बता दूंगा आपको, लेकिन अभी ये होना चाहिए। तो इसमें आप अप्लाई नहीं कर सकते बाहर वाले बच्चे। साथ ही साथ में क्लास 11 से 12 में भी वही है, ग्रेजुएशन के बाद और इसमें पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद बीएड होती है और एसटीईटी का पेपर टू पास होना चाहिए, क्वालिफाई होना चाहिए, जब जाकर आप इसका फॉर्म भर सकते हो। जो कि मुझे पूरी उम्मीद है बाहर के बच्चों ने इसको भरा ही नहीं होगा, जो कि भरने दिया ही नहीं जा रहा था उस समय पर, तो आप इसके लिए भी एलिजिबल नहीं हो। तो कहने का मतलब है कि सीधा सीधा बाहर वाले जो बच्चे हैं बिहार के, वो ना ही ये भर सकते हैं और ना ही ये भर सकते हैं। तो सीधी सीधी सी बात है, आपके पास डीएड या बीएड होना चाहिए, और बीएड हो तो आपको छह महीने का ब्रिज कोर्स भी मिलेगा करने के लिए, दो साल का समय दिया जाएगा बाद में, उसको अभी घबराना नहीं है। तो वो आप सीधी सीधी सी बात है, आप केवल एक से पांच तक के लिए एलिजिबल हो। तो जो भी बच्चा अलग अगर यूपी बिहार से बाहर का बच्चा है तो वो केवल पेपर वन के लिए भर सकता है, ठीक है। और पेपर वन में भी किसके लिए वो कॉम्पिटिट करेगा, ध्यान रखिएगा, केवल जनरल सीट के लिए, यानी कि जनरल सीट की जो वैकेंसीज होंगी, जितनी भी होंगी, जितनी भी नंबर ऑफ वैकेंसीज होंगी, वो केवल जनरल वालों को कॉम्पिटिट करोगे आप, ना ही ओबीसी पर, ना ही एससी पर, ना ही एसटी पर, क्योंकि ये सारी की सारी चीजें बिहार स्टेट की होनी चाहिए आपकी, तभी आप कॉम्पिटिट कर पाओगे। आने आने वाले समय में अगर सेंट्रल कर दिया तो वो बात अलग है, लेकिन अभी तक केवल बिहार स्टेट का ही है। तो जितने भी बच्चे बाहर से इस फॉर्म को भरेंगे उन सभी बच्चों को जनरल के अंतर्गत रखा जाएगा, चाहे वो महिलाएं हो चाहे वो पुरुष हो, वो उस सीट के ऊपर कॉम्पिटिट करें, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई सही बच्चों को? आगे चलते हैं। अब कई बच्चे पूछ रहे थे कि सर इसकी एज बता दीजिए, जो भी मैं क्लास ले रहा हूं उसमें एज पूछ रहे थे। तो दोस्तों चाहे आप बिहार के बच्चे हो या बाहर के बच्चे हो, कोई दिक्कत नहीं है। जर्नल की बात करी जाए तो आप लोग जर्नल में ही काउंट हो गए, बिहार के बाहर वाले जितने बच्चे हो सारे के सारे जर्नल में ही काउंट हो गए। तो इसलिए मेल की बात करी जाए तो सैंतीस साल उम्र रखी गई है और फीमेल की चालीस साल। तो जितने भी बिहार से बाहर वाले बच्चे इसके अंदर अप्लाई करेंगे, अपनी एज देख लीजिएगा, सैंतीस से चालीस साल, जर्नल सैंतीस पुरुषों में और महिलाओं में चालीस साल। आप इसी के अंतर्गत काउंट हो गए तो आप देख लीजिएगा आपकी एज ये है, तो आप फॉर्म फिल कर पाओगे। बात रही दोस्तों ओबीसी, ईबीसी और एससी एसटी, ये तो हो गए नहीं, ये तो डायरेक्टली बिहार के ही बच्चे होंगे, तो बिहार के बच्चों की ये उम्र है, वो बिहार के बच्चे जानते ही हैं इन चीजों को, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे चले, ओके, यहां पर अपने कोर्स की बात आ गई है। तो कोर्स की बात मैं एक बार बता देता हूं, फिर और कुछ चीजें बताऊंगा। अगर कोई भी बच्चा दोस्तों हमसे पढ़ना चाहता है तो आप सभी बच्चों को पता है इसके अंदर का जो पेपर आने वाला है वो आपका एससीईआरटी और एनसीईआरटी बुक के अनुसार आएगा।
और कहीं बुक से नहीं आएगा, कोई सिलेबस नहीं है इसका। तो अगर आप एससीईआरटी और एनसीईआरटी सटीक तरीके से तैयारी करना चाहते हो, 220 नंबर का पेपर होगा आपका। तो डायरेक्टली आप हमारी टीम से पढ़ना चाहते हो तो तैयारी कर सकते हो, जिसकी फीस मात्र रखी गई है वन फोर नाइन नाइन, चौदह सौ निन्यानवे रुपए। लेकिन अभी उनतीस और तीस दिन जो ईद चल रही है उस मौके के अवसर पर दोस्तों इस पे ग्यारह परसेंट की छूट है उनतीस और तीस तारीख को। तो डायरेक्टली आप उनतीस तीस तारीख को जाकर किस पर, क्लास 24 की एप्लीकेशन पर जाकर या फिर इन दिए गए नंबरों पर फोन करके आप इस बैच के बारे में जानकारी ले सकते हो और ई I D इस कोड को लगाकर आप इस बैच में 11% की छूट लेकर आप इसमें एनरोल कर सकते हो। ठीक है, इतनी सी बात हो गई। अब कई बच्चों को पता होगा दोस्तों, ये जो एग्जाम है, इस एग्जाम का जो है पेपर वो अलग ही पैटर्न है। इस एग्जाम में आपके दो पेपर होंगे। एक होगा दोस्तों आपका भाषा यानी कि लैंग्वेज वाला पोर्शन। लैंग्वेज वाले पोर्शन की बात करी जाए तो 100 नंबर का है, जिसमें से आपको 30 नंबर लाना अनिवार्य है। कोई भी बच्चा हो 30 नंबर लाना है। अगर आप इसमें 100 में से 30 नंबर लाते हो तभी आपको दूसरा वाला पेपर देने को मिलेगा। दूसरा पेपर आप देख सकते हो, चाहे वो बच्चा बिहार का हो चाहे अंदर का हो, कोई दिक्कत नहीं है, बाहर अंदर का आपको 30 नंबर लाने ही है। ये केवल क्या है, क्वालिफाइंग मार्क्स है दूसरे पेपर में बैठने के लिए। दूसरा पेपर किसका है, तो जीएस का पेपर है। जीएस में आपको पता है 120 नंबर का पोर्शन पूछा जाएगा और 120 पोर्शन के अंतर्गत दोस्तों जो बाहर वाला बच्चा है, बाहर वाला कहने का मतलब है बिहार से बाहर वाला, उसको 120 में से कम से कम 40% नंबर लाने हैं मेरिट में आने के लिए, कम से कम 40%। 40% अगर हम इसका निकालेंगे तो अप्रोक्सीमेटली 48 नंबर होता है। कितने? 48 मार्क्स होते हैं। तो कम से कम आपको 48 मार्क्स इसके अंतर्गत लेकर आने हैं। अब कई बच्चे कहेंगे सर एससी एसटी ओबीसी उनका बता दीजिए, तो दोस्तों ध्यान रखिएगा आप लोग सारे के सारे जर्नल में काउंट हो गए, तो जर्नल वालों को 40% नंबर लाने हैं। वहीं पर ही अगर बात करी जाए एससी एसटी फिजिकल हैंडीकैप्ड या फिर जो फीमेल है उनकी बात करी जाए तो फीमेल सभी सभी फीमेलों के लिए जो नंबर की कैटेगरी रखी गई है दोस्तों वो आई थिंक 30% या फिर 32% रखी गई है। जो उसका परसेंटेज निकालोगे तो अप्रोक्सीमेटली 38 नंबर आता है। कितने नंबर आते हैं? 38 नंबर आते हैं। ठीक है, तो 120 में से कम से कम आपको 38 नंबर लाने हैं। अब कई बच्चे कहेंगे सर इतने नंबर लाएंगे तो हम मेरिट में आ जाएंगे। नहीं दोस्तों, ये मिनिमम है। अब डिपेंड करता है आपकी वैकेंसीज कितनी है और नंबर ऑफ कैंडिडेट कितने हैं, उस अनुसार जितने ज्यादा हाई बच्चे रैंक लाएंगे, जितने हाई बच्चे नंबर लाएंगे, उसी अनुसार उनका सिलेक्शन होगा। कम से कम ये बोल रखा है उन्होंने। ठीक है, तो जो महिलाएं हैं उन सभी महिलाओं को, चाहे वो बिहार के अंदर की हो या बाहर की हो, उनको यही नंबर लाने हैं, चाहे आप जनरल कैटेगरी के अंतर्गत क्यों नहीं आते हो। महिलाओं के लिए नंबर फिक्स कर रखे हैं बिहार ने, और पुरुषों के लिए जनरल के लिए चालीस परसेंट यानी कि अड़तालीस मार्क्स लाने हैं आपको। ठीक है, जो पेपर आपका दो पेपर है, एक सौ नंबर का है, एक सौ बीस नंबर का, दोनों को करने के लिए अप्रोक्सीमेटली दो दो घंटे का समय मिलेगा आपको। ठीक, तो ये था दोस्तों पूरा का पूरा एग्जाम पैटर्न का। उम्मीद करता हूँ सारी चीजें समझ गए होंगे आप। तो अभी के लिए, आज के लिए दोस्तों यही था। बाकी कोई बच्चा हमसे पढ़ना चाहता तो मैंने कोर्स के बारे में बता ही दिया। क्लास 24 एप्लीकेशन को डाउनलोड करके और ज्यादा डिटेल में उसके बारे में जानकारी आप ले सकते हो। ठीक, तो चलिए दोस्तों आज के लिए, अभी के लिए बस इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी एक नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक के लिए सभी बच्चों को धन्यवाद।